ना रोटी है ना आपका पराठा है। आज हम आपको बना के दिखाऊंगा बहुत ही बढ़िया आसान तरीका से आप घर पर बना सकते हैं। सॉफ्ट सॉफ्ट छोटे छोटे एकदम बेबी देखिए पनीर masala kulcha देख सक रहे होंगे कितना बढ़िया और बहुत ही अच्छा लग रहा देखने के लिए, एकदम सॉफ्ट और बटर भरा हुआ। चलिए आज का रेसिपी शुरू करते हैं। इधर देखिए हम मिल्क यूज़ किया हूँ। मिल्क में अभी डाल देंगे वन एंड हाफ स्पून जो है शुगर आपको ऐड करना है, ज़्यादा शुगर आपको ऐड नहीं करना है। अब इसमें डालूंगा थोड़ा स्वाद अनुसार नमक, आपको हाफ स्पून डाल देना है। और इधर आपको ऐड करना है बेकिंग पाउडर, बहुत ही छोटा देखिए स्पून है, टीस्पून में बेकिंग पाउडर आपको डालना है और अच्छा तरीका से इसको मिक्स कर लेना है, पूरा जैसा शुगर अच्छा तरीका से मिक्स हो जाए। अब इसमें ऐड करेंगे नॉर्मल वाटर ऐड करेंगे। अब इसको कुछ देर तक रख देना है और इसमें थोड़ा सा फोर टेबल स्पून करीब आपका दही है, इसको डाल के मिक्स करके कम से कम दस पंद्रह मिनट तक आप इसको एक साइड में रख देना है। अब क्या करना है ना आपको, जो आपका पनीर कुलचा बनाएंगे उसका मैदा अभी मैरिनेट करना होगा। कैसा मैदा का जो डो बनाते हैं हम आपको दिखाऊंगा। मैदा इधर देखिए हम दो कप का यूज़ किया हूँ, ज़्यादा भी नहीं लिया हूँ। दो कप का जो मैदा है इसमें हम लोग ऐड करेंगे। इधर देखिए दो कप मैदा है, आप चाहे तो एक कप मैदा एक कप आटा भी यूज कर सकते हैं। और इसमें जो मिक्स किया हुआ आपका मिल्क है, दही है, पूरा जो है अब इसमें आपको जो हिसाब से लगे वो हिसाब से इसमें ऐड करना है। थोड़ा डो जब लगाएंगे थोड़ा सा सॉफ्ट होना चाहिए, वो हिसाब से आपको डो लगाना है। ये देखिए, और आपको जो हिसाब से लगे ऊपर से थोड़ा थोड़ा डालते जाइए और अच्छा तरीके से इसको मिक्स कीजिए। डो आपका जितना अच्छा तरीका से मैरिनेट होगा, जो मिक्स होगा, जब अच्छा से बैठ जाएगा तभी आपको जो नान होगा बहुत ही अच्छा बनेगा। घर में आप आराम से बना सकते हैं तावा में, बहुत ही इजी और देखने के लिए बहुत ही बढ़िया लगेगा। कैसे बनाता हूँ आप पूरा देखिए वीडियो, आपको समझ में आएगा। अब इसको क्या करना है, इस तरह से अच्छा से ऑयल लगा के आपको एक गीला टॉवल जो है किचन टॉवल में इसको कवर करके कम से कम आधा घंटा तक आपको रख देना है। तब तक क्या करना, आपको एक मसाला बना लेना है। पनीर कुलचा का जो स्टफिंग होगा कैसे बनाएंगे, थोड़ा सा आपको ऑयल देना है, ज़्यादा ऑयल नहीं देना है। और उसमें बारीक कटा हुआ अदरक को थोड़ा टॉस कर लेंगे। अब इसमें क्या है, ग्रीन चिली आपको ऐड करना है। ग्रीन चिली भी आपको अच्छा और बारीक ही कटा हुआ होना चाहिए, उसको भी टॉस कर लेंगे। ये दोनों का जो कॉम्बिनेशन है बहुत ही बढ़िया है। अब इसमें बारीक कटा हुआ ऑनियन भी ऐड करेंगे। ऑनियन ऐड करने के बाद आपको थोड़ा सा सॉटे ज़्यादा टाइम करना होगा, क्योंकि जो पानी है आपका वेजिटेबल्स का, ऑनियन का पूरा ड्राई होना चाहिए। अब इसमें मसाला में डालेंगे देखिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर, चिली पाउडर, ये धनिया पाउडर है और ये है भुना जीरा पाउडर। अब इसको अच्छा तरीका से मिक्स कर लेंगे। मसाला को थोड़ा पकाएंगे तो मसाला का जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया आएगा। आप देख सक रहे होंगे मसाला बनकर रेडी है। अब ये पनीर जो है कम से कम दो सौ ग्राम करीब पनीर है, इसको हम ग्रेट कर लिया हूँ। आप चाहे भी ग्रेट कर लेंगे, इसको अच्छा तरीका से मिक्स कर लेंगे।
जब मिक्स करना है तो आपको ध्यान रखना है अच्छा तरीका से इस तरह से मिक्स करना है, जैसे बढ़िया तरीका से मसाला पूरा मिक्स हो जाए। और थोड़ा सा कोथमीर इसमें डाल देंगे, जो धनिया पत्ता डाल के उसमें आप थोड़ा सा क्या करना है, आपको गरम मसाला इसमें ऐड कर देंगे। अब देखिए पनीर का जो स्टफिंग है बनकर रेडी है। अब हम आपको दिखाऊंगा कैसे इसको स्टफिंग करना है। इसको थोड़ा हाथ में आपको इस तरह से मैश कर लेना है। और डो देखिए बहुत ही अच्छा तरीका से सेट हो चुका है। अब इसको छोटा-छोटा साइज में कट करना है। आप देख सक रहे हो कितना छोटा कट कर रहा हूँ हम, ज़्यादा बड़ा आपको नहीं करना, पूरा बेबी नान बनेगा जो इस हिसाब से छोटा-छोटा आपको बनाना है। ठीक है, इस साइज़ में बनाना है। और आपको क्या करना है, पूरा स्टफिंग भी इसमें अच्छा तरीका से भरना है, हम आपको दिखाऊंगा। और चारों तरफ इसका क्या ना, जैसे आपका पेड़ा कट जाए इसमें ऊपर से आपको ऑयल लगा के इस तरह से रख देना है। अब जितना डो देखिए कट चुका है, इसको 10-15 मिनट रख देंगे। अब क्या करना है ना, आपको इस तरह से चारों साइड से थोड़ा सा डीप कर लेंगे। अब जो स्टफिंग है बीच में इस तरह से भरना है और इसको अच्छा तरीका से प्रेस करके अंदर आपको स्टफिंग भरना है। स्टफिंग थोड़ा रहेगा तो तब क्या होगा, आपको खाने के लिए अच्छा लगेगा। जब आप खाएंगे तो मसाला भी अंदर रहेगा। और इस तरह के इसको देखिए पूरा इस तरह से बनाना है, नीचे में इसका होल नहीं रहना चाहिए, नहीं तो आपका पराठा जो है फटने का चांस रहेगा। मसाला देखिए पूरा भर चुका है। इसमें है थोड़ा सा गाजर ग्रेट किया हुआ हूँ और थोड़ा कोथमीर और आपका काला जीरा जो होता है इसको मिक्स करके जो masala kulcha के ऊपर इस तरह से लगा देंगे। लगाने से क्या होगा, आपको देखने के लिए बहुत ही बढ़िया लगेगा और बहुत खूबसूरत लगेगा। आप देख सकेंगे कितना अच्छा लग रहा है देखने के लिए। अब इसको रखेंगे 5-10 मिनट तक इस तरह से कपड़ा में भिगा कर। अब इधर रेडी करना है आपको, एक बॉल में पानी लेना है, उसमें 2 टेबल स्पून करीब आपको सॉल्ट ऐड करना है, क्योंकि हम इसको ताव में कैसे बनाते हैं हम आपको दिखाऊंगा। अब ताव का आपको गर्म कर लेना है। घर का जो रोटी बनता है उस ताव में आपको जो नमक पानी है इस तरह से छींटना है। छिटकने से क्या होगा, आपका एक लेयर बन जाएगा। लेयर बनने से क्या होगा, आपका जो नान जब लगाएंगे ना कुलचा, वो पकड़ेगा नहीं और जलेगा भी नहीं, बहुत ही आराम से निकल आएगा। इस तरह से आपको गर्म ताव में नमक पानी दे के इसका एक लेयर बना लेंगे। अब कुलचा को जो क्या करना है, आपको हाथ में इस तरह से प्रेस कर लीजिए, पूरा इस तरह से राउंड शेप में चारों तरफ एक बराबर में प्रेस कर लीजिए। हम आपको दिखा रहा हूँ, इस तरह से हाथ में पकड़िए और थोड़ा सा लंबा नीचे तरफ खींच लीजिए। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है देखने के लिए और बढ़िया लग रहा, और कितना छोटा नान आप देख सकोगे हाथ में आया हुआ आप देख सकोगे। इसे खींच के थोड़ा नीचे में पानी लगाइए और जब ताव में लगाएंगे ताव का हीट आपको ज़्यादा नहीं होना चाहिए कि नीचे का हिस्सा आपका जल जाएगा, थोड़ा सा कम गर्म होना चाहिए। अब देखिए इस तरह से आपको पूरा जो कुलचा है जो आपका ताव में इस तरह से लगा देना है।
अब इसका फायर को थोड़ा हाई करना है, इस तरह से आपको सेकना है। देखिए जब सेकेंगे आपका कुलचा क्या होगा ना, एक एक पूरा फूल जाएगा, ठीक है, पूरा एकदम बलून का तरह फूलेगा। ये देखिए बहुत ही बढ़िया लग रहा है, कलरफुल लग रहा है। आप इसको मटन का साथ में खा सकते हैं, पनीर बटर मसाला का साथ में भी खा सकते हैं, नहीं तो चिकन मसाला आप ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया, कोई किसमें भी आप ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है खाने के लिए। ये देखिए कितना आसान से ये कढ़ाई से निकल जा रहा और आपको दो साइड में हम दिखा रहा हूँ। इसके पीछे इस समय देखिए कलर कितना बढ़िया है, एकदम मस्त एक ज़बरदस्त कलर है। देखिए बहुत ही बढ़िया लग रहा। और इसमें क्या करना, आपको गर्मा गर्म जो बटर है इसको अच्छा तरीका से लगा देना है। आप एकदम ये रेसिपी जो है एक बार घर में ट्राई कीजिए। आशा करता हूँ जो पनीर कुलचा का रेसिपी आपको पसंद आया होगा। बेबी पनीर कुलचा का रेसिपी आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। ये देखिए और एक भी आपको लगा के दिखा रहा हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया और कलरफुल है कुलचा। फिर आशा करता हूँ मिलेंगे फिर एक मज़ेदार और नए नए रेसिपी के साथ में। एक तो कमेंट प्लीज़ बनता है, एक कमेंट ज़रूर कीजिए। ये देखिए नान बनकर रेडी है। नान बोलिए, बेबी कुलचा बोलिए, देखिए कितना सॉफ्ट और कितना बढ़िया। अब इसमें लगा देंगे बटर। देखिए आप दिखा रहा हूँ आपको कितना सॉफ्ट है। आप घर में बनाइए, ट्राई कीजिए और एक कमेंट कीजिए।